तो चलिए आज के में इस वीडियो में गोपी में बनाना शुरू करते हैं यहां पर मैंने गोपी लिया है उसको छोटे-चोटे वाइट में से मैंने तोड़ लिया है और अच्छे से वोस कर लिया है अब सबसे पहले हम इनको पानी में थोड़ा सा उबाल लेंगे यहां पर मैंने पानी को गरम कर लिया है और इसमें थोड़ा सा अमनमक डाल देंगे गोपी को पानी में उबालने से एक तो यह भी होगा अना जो इसमें केड़े होंगे वो केड़े भी मर जाएंगे और जो गोपी हमारी वो थोड़ी सी गल पी जाएगी तो भी हम सार गोब इसमें डाल देंगे लगवक दो से तीन मिनट तक हम इसको थोड़ा सा उबाल लेना है और ये देखिये हमारे को भी उबल गई है दो से तीन मिनट हो गए है अभी हम कैस का फ्लिम बंद कर देंगे और इसको ठेंडा होने के लिए छोड़ देंगे अब यह में एक बाउल लेंगे उसमें एक कटोरी मेधा डालेंगे और यही सेम कटोरी इम एक कटोरी डाल रहे हैं कोर्ण फ्लोर अगर आपके पास राइस चाउल काटा है तो वह बीसमें डाल सकते हैं मेरे पास नहीं था तो मैं यह यूज करे हूँ और कस्मेरी लाल मिस डाल रही हूँ कलर के लिए थोड़ा सा नमक अधरक लेसुन का पेश्ट बनाया था मैंने वो इसमें डाल लिया है एक चमच और इनको अच्छे से मिला लेंगे और पानी के साहता से और इसका ऐसा थोड़ा गाड़ा-गाड़ा समय बैटर बना लेना है इस देखिए इस तरीकी का और यहां पर हमारे गोवी भी थंडी होगी मैंने इनको प्लेट में निकाल लिया है और पम इनको बैटर में डाल के अच्छे से मिला लेंगे यह देखिए मैंने इसको आथो से अच्छे से मिला लिया है अब हमें इसके उपर थोड़ा सा कॉर्न फिलोर जो था वो इसके उपर चुड़क देंगे ताकि जो यह मारे गोवी आपस में जिपके न और अभी हम इनको एक प्लेट में निकाल लेंगे अभी हम करेंगे फ्राइब करने के लिए मैं यह पर रफाइंड डाला है कडाई में जब इमें पकोड़ बगणा बनाती तो इसी ओल में बनाती तो वह मैंने स्टोर करके रख रखाता तो अभी हमेश में जो एको भी है उच्छे से फ्राइब कर लेंगे ये देखिए हमारी गोपी का कलर एकदम से चेंच हो गया है और फ्राइ भी हो गई है क्रिस्पी क्रिस्पी सी तब हम इनको निकाल लेंगे प्लेट में इस तरीके से हम सारी गोपी को फ्राइ कर लेंगे और ये देखिए मैंने शभी गोपी को फ्राइ कर लिया है कर अब ही हम लेंगे केपसिकम जो बारी कम कट कर अगर एक बार्षा जरीके कर लिया है अगर आपके पास गरिन जिली सोस हैं वो भी आप इसमें आड करसकते हैं और जो कीसेभ अफॉता है वो भी आप इसमें ऐड़ कर सकते हैं मैं यहाँ पर सोय सोस और विनेगर को ह्याट कर रही हूँ यहां पर मैंने कड़ाए लिए है उसमें थोड़ा सा तेल डाल लिए है अब हम जीरा डाल देंगे इसमें जीरा चटकने के बाद हम इसमें डाल देंगे हरी मिर्चे और जो लैसुन हमने बारी कट किया था वो डाल लेंगे थोड़ा सा इनको हम चला लेंगे और ब्राउन होने के बाद हम इसमें डाल देंगे हमारे जो प्यास थे वो वट करके डाल दिये हैं इनको हम थोड़ा ब्राउन होने देंगे फिर हम इसमें कैप्सिकम डाल देंगे इनको भी हम थोड़ा फ्राई कर लेंगे तो यह देखे हमारे फ्राइब हो गए हैं अभी मैं इसमे डाल रहे हूं रेड चिली, कस्मेरी लाल मिर्च और जो हमने यह बनाया था स्वैसोस वो हमें इसमें डाल दिया है और अच्छे से मिला लेंगे गैस का फ्लेम आप इस टाइम पे एकदम से लो रखें और जो हमने गोवी को फ्राइब किया था वो हम इसमें डाल लेंगे और अच्छे से हम इसको मिला लेंगे और यह देखिए मैंने सारे गोबी को एक तुम से मिला लिया है अच्छे से और जो हमारे गोबी मंचुरिन है वो बनके रेडी है गैस का फिलम बंद कर देंगे और गरमा गरमा आप सरुखेजिए कैसे लगी आज के मेरे ये रेसिपी कमेंट करके जुरूर बताना करेम काट अच्ट कर देंगे संने झाली कर दोर एक पाली कर देंगे टंगे ख saints